ए रब, ए इब्ने सुलेमान के रब, दिया हौसला तेरा कम है कुछ, मेरे दिल को करार नहीं मिला। बेनियाज कभी मिल मुझे, मैं सुनाऊं दर्द दिल तुझे, घुट घुट कर जीना होता है क्या, तुझे सब पता मेरे खुदा। एक आस थी जो नहीं रही और अब तो मैं भी नहीं रहा। ये तय हाक आ रहा हूँ मैं, वहाँ होगा जब तेरा सामना, एक सवाल तुझसे करूँगा मैं। रबे बशर मेरे कूज़ा घर, मैं बिना तमाशा उम्र भर, कभी ख्याल आया तुझे मेरा?
कब से कॉल कर रहा हूँ।
राब्ता कायम होते ही वो ज़ख्म खुर्दा दरिंदे की मानिंद गुर्राया।
तुम फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी मेरा?
तुम कहाँ रह गए थे सुरहाब, तुम कहाँ रह गए थे? जवाब में वो कायनात को अफसुर्दा कर देने वाली बेबसी भरी आवाज़ से बोली, मैंने तुम्हें इतने फ़ोन किए मगर फ़ोन मुसलसल ऑफ जा रहा था तुम्हारा।
मैं तुम्हें बाद में सारी तफसील बताता हूँ।
वो उजरत अमीर सहजे में बोला।
फ़िलहाल मैं जो कह रहा हूँ उस पर जल्दी से अमल करो।
क्या अमल करूँ सुरहाब? वो शिकस्तगी से रो पड़ी। अब क्या बाकी बचा है? वाकई उसकी डांस में अब सब कुछ ख़त्म हो चुका था मगर
पॉलर के बाहर एक टैक्सी खड़ी हुई है।
वो चुकन्ने से लहजे में बोला।
तुम आकर जल्दी से उसमें बैठ जाओ।
क, क, क्या? वो बड़े भरपूर अंदाज से चौंकी। कौन से पॉलर के बाहर?
जिसके अंदर तुम मौजूद हो।
उसके अहमकाना सवाल पे दांत पीसते हुए बोला।
उसी पॉलर के बाहर।
सुरहाब! उसकी फरमाइश का मफहूम भांप कर वो रोना धोना भूल कर ज़रा सीमगी से बोली, ये तुम क्या कह रहे हो? मैं इस वक्त ऐसे कैसे?
बिल्कुल वैसे ही जाने तमन्ना जैसे तुम मुझसे मोहब्बत के दावे करती रही हो।
वो उसकी बात दरमियान से ही उचक कर मायनी खेजी से हंसी हंस कर बोला तो उसके हाथ पैर ठंडे पड़ गए। सुरहाब, ये मैं, वो खुश्क होते हलक को तर करने की कोशिश करते हुए बोली, ये मैं नहीं कर सकूंगी।
ठीक है, तो फिर कर लो अपने सर ईसा से निकाह।
वो यक लहजा खामोश होकर सर से लहजे में बोला।
और रहो ज़िंदगी भर उसकी अनचाही बनकर। मेरी तरफ से हमेशा के लिए खुदा हाफिज़।
उससे कहकर बिना वरा की सुने फिल फोर फ़ोन काट दिया तो वो जैसे एक झटके से किसी तनवी कैफियत से बाहर निकली। और रहो ज़िंदगी भर उसकी अनचाही बनकर रहो, अनचाही बनकर रहो। चार बाय सात का टॉयलेट सारा का सारा इस आवाज़ से भर गया था और अब उसे सिलसिला तनफ़्फ़ुस बरकरार रखने में दुश्वारी का सामना था। तभी सामने नस्ब दीदा ज़ेब आईने में दिखाई देते अपने अक्स पर उसकी निगाह पड़ी, पर नहीं, वहाँ बदरुल वरा कब थी। उधर तो एक और अनचाही यानी ज़ारा इस सदा थी और ज़ारा बन जाना ही तो उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा खौफ था। उसका जी चाहा वो किसी तरह ये आईना तोड़ डाले, पर आईना किरची किरची कर डालने से भी तो हकीकत नहीं बदलनी थी।
ये तकदीर कैसा घिनौना खेल खेलने चली है मेरे साथ। उसे चक्कर से आ रहे थे। उसे लगा जैसे वो यहीं खड़े खड़े ख़त्म हो जाएगी, मगर अगले ही पल दरवाजे पे होने वाली दस्तक ने उसका ख्याल यकसर बातिल साबित कर दिया। बाहर आ जाइए प्लीज़, आपके घर वाले इंतज़ार कर रहे हैं आपका। मैं यहाँ से निकल कर घर वालों के साथ जाऊँगी और एक और ज़ारा का जन्म होगा, वो सोचे गई। और ज़ारा बन जाना ही तो उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और ये वाक़या है कि हज़रत इंसान अपने सबसे बड़े खौफ ही के हाथों शिकस्त खाता है।
कैसी हो बीजी?
आतिश गुज़िश्ता चंद रोज़ से बेतरह मसरूफ़ रहा था, इस कदर कि हकीकतन उसे ढंग से ताम और आराम का वक्त भी मयस्सर ना आ सका था। आज ज़रा फ़राग़त थी, सो वो बीजी के अहवाल परसी को बतौर ख़ास यूँ भी चला आया कि एक नहायत अहम ज़िम्मेदारी उसे तफवीज़ करना थी और इस समय वो हमेशा की तरह उसके पलंग से ज़रा फासले पर पुश्त पर हाथ बांधे खड़ा उसी हवाले से गुफ्तगू की इब्तिदा कर रहा था। पर बीजी को यकीनन अपनी हैरियत से उसे आगाही देने में सरमू दिलचस्पी ना थी, सो जवाब देने की बजाय उससे उकताहट से अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया।
मैं इस वक्त तुमसे एक इंतहाई अहम बात करने के गर्ज़ से आया था।
बीजी का उकताहट अमेज़ रवैया वाज़ेह तौर पर महसूस करने के बावजूद वो उसी हलावत और शाइस्तगी से बोला था। उस पर भी वो कुछ न बोली। तब यक लहज़ा तवक्कुफ़ के बाद ज़रा खंकारते हुए आतिश ने अंदाज़ गंभीरता से उसे पुकारा था।
बीजी।
मैं सुन रही हूँ। वो मुँह फेरे फेरे ही बोली।
मैं एक माह के लिए मुल्क से बाहर जा रहा हूँ।
उसे रसान से इतला दी। तब बीजी ने बेहासा एक झटके से गर्दन मोड़कर उसकी जानिब देखा। कहाँ जा रहे हो? उसकी हसीन मगर उदास आंखों में वहशत उतर आई थी।
इंग्लैंड।
क्यों जा रहे हो? उससे बेचैनी से पूछा।
अपनी किताब की रोनुमाई के सिलसिले में।
तब तक मैं क्या करूँगी? वो हसियानी अंदाज से बोली। क्या अब यूं ही बेयारो मददगार इस कमरे में पड़े रहना मेरा मुकद्दर रहे?
मुकद्दर या तुम्हारा इंतखाब।
आतिश के पुरसरार तबस्सुम ने उसके लबों पर छाप दिखलाई थी। बीजी उलझ गई। क्या मतलब?
जानती हो।
वो एक लहज़े तवक्कुफ़ के बाद अपने महसूस धीमे मगर धीरे धीरे दिल और दिमाग को जकड़ लेने वाले साहिर लहजे में गोया हुआ।
स्टीवन हॉकिंग किस उम्र में ए एल एस का शिकार हुआ था?
मैं कुछ नहीं जानती।
अब से जानना शुरू कर दो कि वो महज एक साल की उम्र से अपाहिज होना शुरू हो गया था बीजी, मगर उसने हिम्मत नहीं हारी।
तुम अपने इन मोटिवेशन लेक्चर से मेरी हकीकत नहीं बदल सकते। खफगी से बोली।
कोई किसी की हकीकत नहीं बदल सकता।
उसने वाज़ेह तौर पर कहा।
ये कारनामा हज़रत इंसान अज़ खुद सर अंजाम देता है।
मैंने की थी ना कोशिश ये कारनामा सर अंजाम देने की। वो जैसे खुद अपना तमस्सुर उड़ाते हुए बोली। नतीजा क्या रहा?
ऐसा बुरा भी नहीं है।
उसने हिम्मत अफजाई करते हुए कहा।
तुम अपना ज़ाविया नज़र तब्दील करके तो देखो।
क्या देखूं? वो बेजार हुई।
देखो कि तुम अब आतिश कदे का हिस्सा हो।
वो एक तेज सी चमक अपने उकाबी आंखों में भरता हुआ बोला।
और आज आतिश तुम्हें एक अहम जिम्मेदारी सौंपने वाला है।
कैसी जिम्मेदारी? इस बार वो बड़े भरपूर अंदाज से चौंकी थी।
मैं एक माह के लिए आतिश कदे से जा रहा हूँ बीजी।
ये तुम बता चुके, यानी आगे की बताओ।
पर यह नहीं बताया कि मेरी गैर मौजूदगी में मेरा कायम मुकाम कौन होगा।
वो बागौर उसका चेहरा देखते हुए खफीफ सा मुस्कुराया। कोई भी हो, बीजी गैर दिलचस्पी से बोली, मेरा उससे कुछ लेना देना नहीं।
तुम्हारा ही तो लेना देना है बीजी।
वो बहुत ठहर ठहर कर बोला।
क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि तुम हो।
तुम मजाक कर रहे हो? बीजी ने असद बेयकीनी से उसे देखा।
हरगिज़ नहीं।
आतिश ने कतीयत से नफ़ी में सर हिलाया। पर मैं इस हालत में कर ही क्या सकती हूँ? उसकी आंखें अपनी बेबसी पर यक पीक भर आईं।
जब स्टीवन हॉकिंग मुकम्मल अपाहज होने के बावजूद कायनात के राज़ों को खोज कर सकता है, तब तुम क्या नहीं कर सकती बीजी? तुम्हारे सिर्फ पैर वक्ती तौर पर नाकारा हुए हैं, बकिया सारे अज़ा तो सही सलामत हैं।
वो इस बार गोया उसे डपट कर बोला था, पर वो झुंझला गई।
तुम मुझे उससे कहाँ मिला रहे हो? मैं जानती हूँ मैं अब कुछ नहीं कर सकूंगी। तुम क्या कर सकती हो क्या नहीं।
उसकी कुंज बहसी आतिश को तैश दिला रही थी, ताहम वो अपने लहजे को काबू करके बोला।
मैं खूब वाकिफ़ हूँ, बस अब मज़ीद कुछ मत कहना, और याद रहे कि आतिश को इनकार पसंद नहीं।
रंज से होकर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज। मुश्किलें मुझ पर इतनी पड़ी कि आसान हो गई। आज बहुत अरसे बाद उसे अपनी किताबों का ध्यान आया था, तो उसने किताबों की छोटी सी गर्द आलूदा अलमारी खोलकर उसमें झांका तो वो सब जो धूल मिट्टी में अटी बेतरतीब सी पड़ी थी, अपने बिछड़े जाने वाले उस दरीना रफ़ीक का चेहरा देखकर यक बारगी खिल उठी। बहुत बचपन में खरीदे के रंग बरंग सरवर्क वाले टार्ज़न, उमर अय्यार, दास्तान अमीर हमज़ा, अलिफ लैला और दीगर छोटे छोटे से novels, नो उम्री में इंतहाई सनसनीखेज़ मालूम होने वाले इश्तियाक अहमद के नावलों का ज़ख़ीरा, इब्न सफ़ी की कर्नल फरीदी और इमरान सीरीज़ का अंबार, मुख्तलिफ़ शुअरा की मशहूर कुतुब, अदबा के मारूफ नावलों से लेकर तंज़ मज़ाह पर बनी किताबें, आलमी अदब के चनीदा मुतराजिम वगैरह वगैरह। एक वक्त वो भी था कि जब इनसे महू कलाम हुए बगैर उसे नींद नहीं आती थी, और नींद तो खैर अब भी उससे खफा रहती थी। सितम ये था कि जहाँ और बहुत कुछ उससे छूटा, वहीं ये मुखलिस दोस्त भी उससे बिछड़ गए या ख़ुद उसने उनसे मुंह मोड़ लिया। बहरकैफ अब जब वो उनसे मुलाकात की खातिर यहाँ आ ही गया था, तब वो सारे ही बाहें फैलाए उसकी जानिब हमकने लगी।
उसकी आंखों में उदासी आ ठहरी। वो नजरें चुरा कर हट जाना चाहता था, पर जाने क्या सोचकर उससे दीवाने गालिब उठा लिया और जहाँ कभी उसे निशानी लगाकर किताब बंद की थी, किताब को वहीं से खोला तो ये गज़ल निगाह के सामने थी। मुश्किलें इतनी बड़ी, इतनी बड़ी। उसका ज़हन एक बार फिर पीछे की जानिब महव सफ़र था। वो फ़िरोज़ा के बावर्ची खाने में बेहोश हो जाने वाले वाक़े के बाद से अब खुद उनका ख्याल रखने लगा था, जिस पर रीना को एतराज़ ये हुआ कि वो जानबूझकर सबकी नज़रों में उसे नीचा दिखाने की खातिर बढ़ चढ़कर फ़िरोज़ा के काम खुद करने लगा है। पर चाहे वो उनके जितने काम भी कर लेता, था तो उनका बेटा, बेटी तो नहीं। सो ऐसे में उनके और भी बहतरे ज़ाती नौइयत के काम थे जो अब वो खुद को करने से माजूर पाती थी और ऐसा चाह कर भी वो नहीं कर सकता था। चुनाचा कोई ना कोई वाक़या बदमज़गी का सबब बन ही जाता था और जहाँ मनफियत अरूज पर हो वहाँ किसी भी वाक़े को सानिहा बनते देर नहीं लगती। बड़े दिन बाद चक्कर लगाने की फुर्सत मिली तुझे। उस रोज़ रीना पूरे डेढ़ हफ्ते बाद जब मायके गई तब छः माह से अपना घर बार छोड़कर यहीं डेरे जमाए बैठी नजमा ने यह कहकर गोया उसकी दुखती रग पर हाथ रख दिया था। तभी वो बलबला कर बोली, हाय क्या बताऊँ नजमा। उसका चेहरा गुस्से और नफ़रत से स्याह पड़ गया। वो ईसा बिल्कुल किसी शातिर सौतीन की तरह मेरे हर हर अमल पर नज़र रखता है। कल सारी मीनाएँ, वो अपनी नंदों की नमकीन रंगत की बिना पर उनका मज़ाका उड़ाने की गर्ज से उन्हें मीना कहा करती थी, मेरे यहाँ इकट्ठी थी तो उनके सामने वो कुंटना बताने लगा कि अम्मी जब नहाने जाती हैं तब मैं उनके ख्याल से बाहर खड़ा रहता हूँ। जिस पर वो तीखी मिर्च नगमी बोली, तुम क्यों खड़े रहते हो, भाभी से कह दिया करो। उसने आदतन नगमी की नकाली की तो नजमा ज़ोर से हंसी। खुद तो यहाँ मज़े से बैठी है ना, अपने पल्ले बच्चे बाप के पास छोड़कर, इसलिए तुझे बड़ी हंसी आ रही है। रीना का बच्चा गला फाड़ने लगा था, सो वो मज़ीद चराग होकर बोली, हाँ तो क्या रोऊं? वो एक बार फिर खिलखिलाई, रो तो मैं रही हूँ। वो बच्चे को दबोच कर उसके गिर्द अच्छी तरह से दुपट्टा लपेटते हुए तलखी से बोली, हाय इस ईसा को कोई हल हो तो मेरी जान छूटे, छूट जाएगी। नजमा शलवार की पांचे घुटनों तक चढ़ाकर सोफे पर आलती पालती मारकर बैठते हुए मानी हेजी से मुस्कुराकर बोली, कैसे? रीना ने दफातन चौंक कर उसे देखा। वो ऐसे कि बस तू उसकी रात में पहनी एक शर्ट और उसके सर के थोड़े से बाल ला दे, तू क्या करेगी उसका? रीना ने बच्चा यूं ही रोता छोड़कर बेतहाशा दिलचस्पी से उसकी जानिब देखा। मैं थोड़ी, जो करेंगे साईं करेंगे उसका। मुझे याद है एक मौके पर अब्बू मरहूम अम्मी से कह रहे थे कि या तो ईसा की बारात की धज काबिल दीद होगी या फिर बेहद मामूली। वो चारों बहनें इस वक्त फ़िरोज़ा के कमरे में बर्जुमान थीं।
अब से कुछ देर बाद उन लोगों ने ईसा की बारात लेकर जानी थी और उस तकरीब से मुंसलिक जो शादमानी और रौनक का तसव्वुर है वो इस घर में मकफूद था। गालिबन इसीलिए शोना को वालिद मरहूम की किसी वक्त कही गई ये बात याद आ गई थी कि जिसका इज़हार वो बिला तामुल कर भी गई थी। तो ना किए होते ऐसे करतूत। सवज़ साड़ी में लिपटी बड़े बड़े तलाई झुमके पहने बैठी बाली चमक कर बोली, तो बड़ा भाई लोग खुशी खुशी आकर शादी में शरीक होता, अब देखो लावारिसों की तरह अकेले निकाह पढ़वाने जा रहे हैं ने। खुदा ना खास्ता लावारिस क्यों होने लगा? हल्की नीली और सुनहरी छापी साड़ी में मलूफ नगमी नागवारी से बाली को टोक के बिना ना रह सकी। हम सब हैं ना इसके साथ, जानते हैं बाबू कि तुम लोग हो इसके साथ। बाली तन से मुस्कुरा कर बोली, ऐसे थोड़ा ही ये दिन मिल देखने को मिल रहा है ने। बाप दादा का इस तो इज्जत को माटी में मिलाई दिया ने और हम बेहया बने इसका क्या भोगने भुगतने जा रहे हैं। कैसी लग रही हूँ मैं? शोना बाली को कोई सख्त जवाब देना चाहती थी, मगर उससे कबल ही सुर्ख पेशवास में अपना चेहरा भी मेकअप से लिबास के हमरंग किए रीना कमरे में दाखिल हुई और बड़े पुरगरूर से अंदाज में बतौर ख़ास किसी को मुखातिब किए बगैर पूछा, जिसका जवाब फ़ौरन से पेशतर बाली ने देना ज़रूरी समझा। माशाअल्लाह, तुम्हें पूछने का ज़रूरत है ने, तुम तो हो ही हसीन। हाँ भाई, करते हुए ईसा मुझे कुछ समझे या ना समझे।
वो मायने हेजी सी मुस्कुराहट लबों पर सजाए अपना पिनों से जमा दुपट्टा ख्वामखा सेट करते हुए बोली, ईसा के ससुराल में तो सब मुझे ही जानते हैं ना कि मैं इसकी बड़ी भाभी हूँ।
आ हाँ।
नगमी उसकी बात पर कोई भी तबसरा किए बगैर संजीदगी से बात बदलते हुए शोना से मुखातिब होकर बोली, बाजी वो अम्मी की नथ और जुड़ाऊ टीका आपने रख लिया है ना, दुल्हन को चढ़ाना होगा।
कौन सी नथ और टीका?
शोना ने जहन पर जोर डालते हुए पूछा। वो ही जो ईसा की पैदाइश पर अब्बू ने अम्मी को चढ़ाव कंगन के साथ बनाकर दिया था, उनकी फरमाइश पर। नगमी ने हवाले के साथ याद दिलाने की कोशिश की।
अच्छा वो, शोना को अच्छी तरह याद आ गया था, सो तासुब से बोली, वो तो घर में हुई ने दूसरी चोरी में चोर सब समेट कर ले गए थे। क्या बात कर रही हैं? नगमी को जान का हकीकतन धचका लगा। तुम तो अया यहाँ नहीं थी ने, अपने मियाँ के साथ घूमने गई हुई थी पहाड़ियों पर। बाली दिल जले से लहजे में बोली, चोटे ऐसे नरीते थे ने, अम्मी का सारा अच्छी अच्छी बढ़िया साड़ी भी साथ ले गए ने। कमबख्त हमको ऐसा सदमा हुआ था ने कि क्या बताएं। कितनी बार कहे थे हम अम्मी से कि हम का हफाजत ही का ख्याल से रखने को दे दो जेवर, मगर ना ही।
उन्हें तो हमारी बात का एतबार ही नहीं था। फ़ायदा उठा लिया वो डाकू लोग। मनहूसों का हाथ टूट जाए, ट्रक के नीचे कुचला जाए जलील लोग। बस करें और कितनी बददुआएं देंगी। रीना जज्बत सी होकर बोली, खुशी का मौका है, कोई अच्छी बात करें। मेरा तो दिल ही ख़राब हो गया ये सुनकर। नगमी बददिली से बोली कि इतला हकीकतन उसे रंजीदा खातिर कर गई थी। पता होता तो कोई और इंतज़ाम कर लेती। अब क्या ऐसे ही खाली हाथ जाएंगे हम निकाह करने?
मेरे हिसाब से तो ये निकाह होना ही नहीं चाहिए था।
सफ़ेद कुर्ता शलवार में मलबूस आमिर रोनियत से चलता कमरे में दाखिल हो रहा था और जाहिर है कि यहाँ जारी सारी गुफ्तगू सुन चुका था। तभी उखड़े उखड़े से लहजे में बोला,
लेकिन अगर अब हो ही रहा है तो दूल्हा मियाँ की हैसियत के मुताबिक ही होगा ना।
ठीक कह रहे हो ने। बाली ने किसी फ़र्ज़ की तरह उसकी हाँ में हाँ मिलाई थी। निकाह का वक्त नज़दीक आ रहा है आमिर। रीना बहुत जिम्मेदार सी बनकर शोहर नामदार को मुखातिब करते हुए बोली, आप फ़ोन कीजिए ईसा को, पता नहीं किधर रह गया है।
उस जैसा गैर जिम्मेदार निकम्मा बहुत भारी जिम्मेदारी डाल रहा है खुद पर।
आमिर जेब से फ़ोन निकालते हुए नागवारी से बोला,
पता नहीं आगे कैसे निभाएगा, अल्लाह ही मालिक है बस।
वो ईसा को कॉल मिला रहा था। बाली अब रीना से उसकी चमकदार जिल्द का राज पूछने में मसरूफ़ हो चुकी थी। वो तीनों संजीदा नज़रों से एक दूसरे को देख कर रह गईं। ये देखिए, आज के लिए लिबास तैयार कर दूँ। कल रात आतिश की रवानगी थी और जाने से पेशतर वो बीजी की तैयारी मुकम्मल करवा देना चाहता था। सारी हुलिये की मरम्मत से लेकर लेक्चर के मौज़ूआत तक मुकम्मल तैयारी। सो इस सिलसिले में सबसे पहले तो बीजी ही की चाहत पर उसकी पसंदीदा सैलून से होम सर्विस की अपॉइंटमेंट ली गई। मलबूसात भी ऑनलाइन मंगवा लिए गए। उसके मुआलिज के मशवरे से आतिश ने उसे एक जदीद तरीन खुदकार व्हील चेयर भी फराहम कर दी थी कि उनके मुताबिक मुसलसल इलाज, मुआलजे और थेरापी वगैरह से उसकी कैफियत में बेहतरी आ रही थी और वो अब कमर सीधी तो नहीं, अलबत्ता नीम दराज अंदाज से कुछ देर को व्हील चेयर पर बैठ सकती थी। बहरकैफ आज उसका आतिश कदे में बाकायदा पहला लेक्चर था और इस वक्त उसी हवाले से तैयारियां जारी थीं। ताज़ा ब ताज़ा करवाए गए फेशियल, भनवों की तराश तराश, बालों के नए अंदाज़ और भूरी हाईलाइट्स ने उसे जगमगा कर रख दिया था और इस वक्त वो पलंग पर नीम दराज लकड़ी के चौखट्टे वाली बेजुई शक्ल के दस्ती आईने में अपना चेहरा खाली खाली सी आंखों से देख रही थी कि तभी एक स्याह सुरमाई जदीद तराश तराश की कमीज़ उठाए होला ने उससे पूछा, हम्म। होला की आवाज़ उसे अपने बिखरे ख्यालात के दरमियान से खींच लाई। क्या कह रही हो? मैं पूछ रही थी कि ये शर्ट और ट्राउज़र प्रेस कर दूँ? उसे बेतासुर से लहजे में अपना सवाल एक बार फिर दोहरा दिया था। अगरचे बीजी का दिमाग, दिल इन सारी तैयारियों से उचाट था और वो इस वक्त यहाँ से कहीं दूर, बहुत दूर फरार हो जाने की ख्वाहिश मन में उभरती महसूस कर रही थी, मगर ख्वाहिश तो ख्वाहिश ही थी। सो वो इंतहाई बेदिली से होला के हाथ में मौजूद लिबास को देखकर गैर दिलचस्पी से बोली, कर दो।
ठीक है। उसे सर हिला दिया। फिर ना जाने मन में क्या समाई जो उससे सवाल कर बैठी। वैसे सर आतिश ने आपको मौजू क्या दिया है लेक्चर का?
ज़्यादा मुझसे सवाल जवाब करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, समझी?
उसे घूर कर झिड़कते हुए बोली,
ज़्यादा ही सुनने का शौक हो रहा है तो वहीं आकर सुन लेना, अब जाओ।
वो उसे बदलिहाजी से लताड़ कर मुस्तरब अंदाज से अपना मोबाइल फ़ोन उठाकर देखने लगी थी। तब ओला वहाँ एक पल को ठहर कर मुस्कुराई और दूसरे ही पल कमरा अबूर कर गई। ये और बात कि उसकी वो मुस्कुराहट मुस्कुराहट ना थी।
जला है जिस्म जहाँ, दिल भी जल गया होगा। कुरेदते हो जो राग, जुस्तजू क्या है।
उसने गायब दिमागी से सफ़ा पलटा था, सो मंजर भी बदल गया। हज़ार दुश्वारियों और माली तंगी के बावजूद फ़िरोज़ा के कुछ कहने सुनने पर, कुछ शाकिर की माली मुआविनत, कुछ अपना जोड़ तोड़ करके वो मेडिकल का एंट्री टेस्ट देने के लिए खुद को तैयार कर चुका था। और ये हौसला और हिम्मत बलाशुबा सईद साहब की ख्वाहिश की देन थी। वो नहीं रहे तो क्या हुआ, उनका उसके हवाले से देखा गया ख्वाब तो अपनी जगह मौजूद था, जिसे शर्मिंदा ताबीर करने के लिए वो पुरअज़्म था। उसकी तैयारी भरपूर थी, चुनाचा वो दाखिले के हवाले से पुरउम्मीद था। ये ईशा के बाद का अमल था और वो इस लम्हे फ़िरोज़ा की दवाइयाँ लेने की गर्ज़ से घर से कदरे फासले पर वाक़ एक बड़े मेडिकल स्टोर की जानिब जा रहा था।
डॉक्टर ईसा सईद या डॉक्टर सईद ईसा?
उसकी आंखें आइंदा कल के ख्वाब से चमक रही थीं और वो ये सोचते हुए बहुत तरंग में बाइक चला रहा था।
हम्म, डॉक्टर ईसा सईद कुछ मुनासिब मालूम होता है। हाँ, यही ठीक है।
वो अपने ख़यालात और तफ़ालाना मुस्कुराहट पर खुद ही मुस्कुरा दिया था और उसके लबों पर बेहादसा फैलने वाली वो आखिरी मुस्कुराहट थी कि अगले ही लम्हे गलत रुख से अचानक सामने आ जाने वाली बेलगाम गाड़ी ने एक ज़ोरदार टक्कर से उसे बहुत दूर उछाल दिया था। उसके बाद क्या हुआ? अगर जो वो होश व खर्च से बेगाना हो जाता तो शायद, मगर उसके हवास कायम थे। सो उसने देखा एक तेज़ रफ्तार बाइक उसके नज़दीक आई थी और ओह सॉरी, आपके नहीं, ग्रीन ड्रेस वाली ब्राइड के घर वाले आ गए हैं। उससे जो फैसला करना था वो एक इसी लम्हे में करना था। आगे महज चंद कदमों के फासले पर उसके ख्वाबों जैसी ज़िंदगी उसकी मुंतज़िर थी, जहाँ उसे अपने महबूब की मनचाही बनकर खुशियों के हंडोले में झूलना था, जबकि पीछे सो चंद सानियों में ही उसके दिल ने अपना फैसला सुना दिया था, जिससे सुरखाब को आगाह करने के बाद वो एक लंबी सी गहरी सांस खींचकर खुद को आने वाले वक्त के लिए तैयार करती जो ही टॉयलेट से बाहर निकली, तब सामने खड़ी वर्कर, जो यकीनन गलतफहमी की बिना पर उसके दरवाजे पर दस्तक दे चुकी थी, कि सियानी सी हंसी हंसकर माज़रत ख्वाना लहजे में बोली, ओह अच्छा। उसे ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर कहा, कोई बात नहीं, अब क्या करूं?
उसका जहन बहुत तेज़ी से यहाँ से पॉलर के मरकज़ी दरवाजे की समेत बढ़ने के बारे में अधेड़ बंद कर रहा था। उसने धक धक करते दिल को संभालते हुए मुख्तार चौकन्नी निगाहों से इर्द गिर्द देखा। जीजा कहीं नहीं थी, सो वो दिल ही दिल में कलमा शुक्र अदा करती, अपने सर्द पड़ते हाथ पाँव की कपकपाहट पर बामुश्किल तमाम काबू पाकर बिल्कुल मुतअद्दिल अंदाज चलती इंतज़ार घर तक चली आई। जीजा यहीं होगी, अब क्या करूँ? ये ख्याल उसे डराए दे रहा था, मगर उसकी किस्मत के सितारे उसकी डांस में इस लम्हे उरूज पर थे, चुनाचा वो यहाँ भी नहीं थी। सो वो लम्हा ज़ाया किए बगैर बड़े आराम से कदम उठाती इस्तकबालिये की सिम्त बढ़ी। वहाँ मौजूद दो कुर्सियों में से एक इस समय खाली थी, जबकि दूसरी लड़की फ़ोन पर किसी सारिफ को तफसीलन अपनी मुहैया करदा खिदमात के बारे में आगाह करने में मसरूफ़ थी। उस लड़की ने बात करते करते बस एक नज़र उसे यूं ही देखा था, पर वो ना जाने क्यों सहम कर अपनी जगह ठहर गई। तब उस लड़की ने एक पेशा वराना मुस्कुराहट उसकी समेत उछाली और फ़ोन का चोंगा कंधे से दबोच कर कानों से लगाए लगाए ही मुड़ी और मुकफ़्फ़िल दरवाजे से ब्रोशर निकालने लगी और ऐन उसी लम्हे वरा जैसे होश में आकर एक ही जस में अंदरूनी दरवाजे तक पहुंचा पहुंची और दूसरे लम्हे भारी दरवाज़ा धकेल कर वो पॉलर से बाहर थी। दस बारह कदम पथरीली रोश पर चलने के बाद वो मरकज़ी दरवाजे के बाहर थी, जहाँ मसल्ला गॉड कुर्सी पर बैठा था। उसे देखकर वरा का पहले ही बेकाबू दिल उछल कर हलक में आ गया, मगर उसके दिल की हालत से बेखबर गार्ड ने एक गहरी निगाह उस पर डालकर नज़र का ज़ाविया तब्दील कर लिया कि उसका यूं तनतनहा बाहर निकल आना कोई ऐसी गैर मामूली बात यूं ना थी कि यहाँ रोज़ाना सैकड़ों दुल्हनें तैयार होने के गर्ज़ से आती थीं, जिनमें से एक दो पुरएतमाद दुल्हनें यूँ अकेली भी आकर गाड़ी में बैठ जाया करती थीं। टैक्सी पॉलर के नज़दीक ही खड़ी थी, सो वो दीदा दानिस्ता बिल्कुल आम अंदाज और मुतअद्दिल रफ्तार से चलती उसमें आ बैठी और उसके बैठते साथ ही टैक्सी सन से आगे बढ़ गई थी।
मेरे दोस्तों और अपनी दांस में खुद को मुझसे मुखफ़ी रखे बैठे मेरे अजीज़ दुश्मनों।
स्याह घुटनों तक आते कुर्ते और स्याही जीन्स में मलबूस आतिश पोडियम के साथ तख्ता सफ़ेद के सामने खड़ा हॉल में मौजूद हाज़रीन से आज इंतहाई खुशगवार से लहजे में मुखातिब था।
जैसा कि मैं आपको आगाह कर चुका कि मैं कुछ दिनों के लिए एक इंतहाई ज़रूरी काम के सिलसिले में बैरून मुल्क रवाना हो रहा हूँ। अब ज़ाहिर है कि मैं ये एक जगह यूं ही खाली छोड़कर तो नहीं जा सकता। इस तरह तो आप सबके साथ ज़्यादती हो जाएगी।
उसने यहाँ तक तमहीद बांध कर लम्हाती वक्फ़ा लेकर हाज़रीन पर एक बज़ाहिर तायराना मगर गहरी निगाह डाली। अक्सरियत के चेहरों पर इस वक्त मुस्कुराहट थी, हाँ मगर दो सूरतें, जिनमें से पहली तो फ़ारूक अहमद की थी और दूसरी आतिश उससे शनासा ना था। और रही बात शरर की, ओह तो लाताल्लुकी से उस वक्त हॉल की छत पर यूं नज़र जमाए बैठा था गोया इसी अहम काम के गर्ज़ से यहाँ वारिद हुआ हो। तो बताइए ना सर, किसी बेसब्रे ने बेचैनी से पूछा, उसकी खामोशी का वक्फ़ा तवील होता देखकर।
अब से लेक्चर्स कौन कंडक्ट करेगा? हम्म हम्म।
वो होले हो से खनकार कर दोबारा कहना शुरू हुआ।
मैं यही बता रहा था कि मेरी गैर मौजूदगी में मेरे हिस्से का ये काम कोई और नहीं बल्कि अमल पेहम, हौसले और कभी ना हार मानने की ताबिंदा मसाल, यानी प्लीज़।
उसने बोलते बोलते अपना चेहरा हॉल से घर के अंदरूनी समेत जाने वाले दरवाजे की जानिब मोड़ते हुए जैसे किसी को पुकारा था।
अंदर तशरीफ़ ले आइए।
जुमला हाज़रीन ने मुज्तसिस नज़रों से उसके मुखातिब की समेत देखा और उसी लम्हे खुदकार व्हीलचेयर पर बेइंतहा मुज़्तरब और चेहरे पे घबराहट लिए बीज़ी चेहरे पर निकाब लिए होला के हमरा हॉल में दाखिल होती दिखाई दी।
यानी बीजी सर अंजाम देंगी।
आतिश ने बड़े भरपूर जोश से लहजे में ये इतला हाज़रीन तक पहुंचाई और बीजी की हौसला अफजाई की खातिर बावकार अंदाज से ताली बजाने लगा।
ब्रावो, सुपर, क्या बात है, माशाअल्लाह।
आतिश की तकलीद में सारा हॉल सताइशी तालियों से गूंज उठा था।
खुश आमदीद बीजी।
तालियों का शोर जब थमा तब चमकती आंखों से नामालूम एहसास के ज़ेर असर होले होले लर्ज़ां बीजी को देखते हुए आतिश बोला था।
आज से ये कुर्सी, ये पोडियम, ये वाइट बोर्ड, यानी पूरा हॉल तुम्हारा हुआ।
ये कहते समय वो नहीं जानता था कि ये अल्फाज उसके नहीं थे, बिल्कुल नहीं थे, बल्कि कोई बहुत पहले उन्हें लिख कर कहीं महफूज कर चुका था। क्या वो नमरूद की खुदाई थी, बंदगी में मेरा भला ना हुआ। दीवान उसके हाथ से छूट कर नीचे जा गिरा था। उसे लगा जैसे वो तेज़ रफ्तार बाइक बस अभी अभी उसकी दाईं टांग को कुचलती गुजरी हो। वो दर्द, बेबसी, खौफ और हैसियत के जब वो रोड के दरमियान खून में लथपथ पड़ा था और उसके चारों जानिब बस शोर, वहशत भरी आवाज़ें और अजनबी चेहरे थे। बस लम्हों का खेल था और जैसे किसी ने उसे नवानवे फ़ीसद से नीचे गिरा दिया था। वो तो अगले दिन एंट्री टेस्ट देने जा रहा था, फिर ये सब क्या हुआ?
देखो ने, हमारा जवान बाबू कैसे खाट पड़ गया है।
फिरोज़ा इयादत के लिए आने वालों के सामने अश्क अश्क हो जाती। बहनें भी अफसुर्दा थीं, जी अफसुर्दा थीं, और जाहिर है कि बड़े भाई भी खुश तो नहीं होंगे। हाँ मगर आमिर
मेरी बीवी से नाहक बदतमीज़ी कर रहा था, देखा अल्लाह ने कैसी सज़ा दी।
ये उसका नया बयानिया था। सज़ा है या आजमाइश? नगमी ने टोका। कौन जाने।
मैं जानता हूँ।
वो अपने सीने पे हाथ मारकर बड़े इरफान भरे लहजे में बोला।
मेरी बीवी फरिश्ता है, फरिश्ता। वो मुंह से कुछ नहीं बोली, मगर उसकी आह ने अर्श हिला दिया।
लौंज में जारी ये गुफ्तगू अंदर अपने कमरे में बेबस चित पड़े ईसा ने बाखूबी लफ्ज़ लफ्ज़ सुनी थी।
उसकी आह ने अर्श हिला दिया और मेरी मैं आ गया हूँ, बाहर आ जाओ।
अच्छा अच्छा, पाँच मिनट ठहरो, आते हैं। ड्रेसिंग रूम में सामान समेटते वक्त रिचा का सोने का छल्ला वहीं कहीं गिर गया था, जिसे तलाश करने को रिचा को कुछ वक्त लगा था। ज़्यादा नहीं, बस पाँच सात मिनट। पर उसे क्या मालूम था कि ये पाँच सात मिनट गोशा आफियत की आइंदा सारी उम्र पर मुहीत हो जाएंगे। उसके पास आरफा का सेलफोन था और इस वक्त मुफ्ता ने उस राब्ते करके उसे अपनी आमद की इतला दी थी। सो वो जो स्याह सफरी बैग एक हाथ में उठाए, दूसरा कंधे पे चमड़े का कैथी हैंड बैग लटकाए, मुख्तलिफ राहदारियाँ अबूर करके इंतज़ार गाह में कदम रख चुकी थी। मुफ्ता से जवाबन बोली,
ओके, पर जल्दी करो, रास्ते में ट्रैफिक मिलेगा।
मुफ्ता ने कह राब्ता मुनक़ता कर दिया। तब उसे दोनों बैग्स सामने सोफे पर धरे और खुद साथ खड़ी होकर वरा का इंतज़ार करने लगी कि उसके मुताबिक तो वो इस वक्त टॉयलेट में मौजूद थी। पार्लर में इस वक्त काम समेटे जा रहे थे कि बंद होने का वक्त करीब था। ज़्यादातर या तो रवाना हो चुकी थीं या हो रही थीं। कुछ देर तो वो खड़ी उन सबको देखती रही। जब घड़ी की सुई ने पंद्रह मिनट से तजावुज़ किया तब उसे कुछ अजीब से एहसास से आ घेरा। आखिर वरा इतनी देर से वॉशरूम में कर क्या रही है? ओह, कहीं उसे मेरी मदद की ज़रूरत तो नहीं? इस ख्याल ने उसे बेचैन कर दिया। तभी उसके हाथ में मौजूद फ़ोन गुनगुना उठा।
कहाँ रह गई हो तुम लोग?
मुफ्ता हफा हो रहा था। बस आ रहे हैं। वो बाउजलत उसे कहकर फ़ोन काटते हुए बैग्स उठाकर सरायत से टॉयलेट वाले हिस्से की जानिब बढ़ी। एक, दो, तीन, चार, ये क्या, यहाँ तो सारे के सारे टॉयलेट खाली पड़े थे। एक्सक्यूज़ मी, उसे घबराहट ज़दा से लहजे में वहाँ से गुजरती एक वर्कर से पूछा, मेरे साथ जो ब्राइड आई थी वो कुछ देर पहले यहाँ आई थी, वो यहाँ से कहाँ गई? सॉरी, मुझे नहीं पता। वो लड़की सादा से अंदाज से मुस्कुरा कर बोली, क्या आप इतनी परेशान क्यों हो रही हैं? वो उसके चेहरे पर उड़ने वाली हवाइयाँ देखकर तसल्ली देते हुए बोली, कहाँ जा सकती हैं वो, यहीं होंगी। आप ड्रेसिंग रूम में देखिए, आपकी ब्राइडल फुल रेडी थी, हो सकता है उनका हेयर स्टाइल नहीं, वो पूरी तैयार हो चुकी थी। वो फिक्रमंद से लहजे में उसकी बात दरमियान से कता करते हुए बोली, फिर वेटिंग एरिया में देखिए, वो वहीं होंगी। वो मुस्कुरा कर बोली और आगे बढ़ गई। तब वो गोया भागम भाग एक बार फिर इंतज़ार गाह की जानिब बढ़ी, मगर वो यहाँ तो क्या कहीं भी नहीं थी।
क्या बात है?
मुफ्ता फ़ोन पर बिगड़ रहा था।
तुम लोग बाहर क्यों नहीं आ रही हो? घर से कॉल आ रही है, जल्दी करो यार।
मुफ्ता, अब मुफ्ता को बताए बिना चारा ना था, सो रूहान सी आवाज़ से बोली, मुफ्ता वो वरा वरा यहाँ कहीं नहीं है।
क्या?
वो बेयकीनी से बोला।
क्या कह रही हो तुम?
ठीक कह रही हूँ।
ठहरो, मैं आता हूँ।
वो बर्क रफ्तारी से गाड़ी से उतरा और पार्लर के मरकज़ी दरवाजे से अंदर दाखिल होना चाहा, पर गार्ड ने उसे रोक लिया कि मर्दों का अंदर दाखिला ममनू था। वो गार्ड से उलझ गया। शोर शराबा सुनकर पार्लर की मैनेजर बाहर चली आई। क्या हुआ, क्या हो रहा है यहाँ? आज वाहिद में ये खबर जंगल की आग की तरह पूरे पार्लर में फैल गई कि एक दुल्हन पार्लर से गायब हो गई है। तबसरे, तज्ज़िए, क़यास आराइयाँ,
हमने एक लड़की को टैक्सी में बैठकर जाते देखा था।
गार्ड ने गालबन मुफ्ता का चेहरा देखकर उसकी मदद करने के गर्ज से बताया था, मगर
और तुमने उसे जाने दे दिया।
मैनेजर सख्त लहजे में गार्ड पर बरस पड़ी थी, मगर हर बात गैर मुतल्लिका और बेमानी हो चुकी थी कि जाने वाली तो जा चुकी थी, अपने अक़ब में एक क़यामत छोड़कर।
किबला, कुछ इल्म है आपको कि ये सर आतिश किधर तशरीफ़ ले जा रहे हैं?
वापसी पर आज शरर ने फ़ारूक की उसे अपनी गाड़ी में घर पहुंचा देने की पेशकश बिला खेलो हुज्जत कबूल कर ली थी। सो कुछ देर पर यहाँ वहाँ की लायानी सी गुफ्तगू के बाद बिलाखिर फ़ारूक अपने लहजा सरसरी सा बनाकर बोला,
कोई किताब लिखी है उन्होंने?
शरर सिगरेट सुलगा कर धुएं के छल्ले बनाते हुए बोला,
उसकी रोनुमाई के लिए जा रहे हैं। ओह अच्छा अच्छा। <coughs>
कसीफ धुएं के बायस उसे खांसी आ गई। वो शरर की यूं अपनी गाड़ी में बिला इजाज़त आलूदगी फैलाने पर सख्त नागवारी महसूस करते हुए बोला,
बुरा ना माने तो एक बात कहूँ। मैं बुरा मानूँ या अच्छा?
वो बेपरवाही से बोला,
तुम्हें जो कहना है कह डालो। इस तरह बंद गाड़ी में सिगरेट सुलगाना
वो नापसंदीदगी से बोला,
कुछ मुनासिब अमल मालूम नहीं होता। तो मसला क्या है?
उसे लंबा कश लेकर धुआं उड़ाया।
तुम गाड़ी के शीशे खोल दो, पर एसी चल रहा है तो बंद कर दो, यानी आप इसे नहीं बुझाएंगे।
वो उसी कंच बहसी पर बेख्तियार मुस्कुरा दिया।
हरगिज़ नहीं।
वो कतियत से बोला, फिर इस्तिज़ाइया मुस्कुरा कर बोला,
कहीं तुम इस गुमान में तो नहीं हो कि तुमने चूंकि मुझे लिफ्ट दी है तो मैं तुम्हारी बात मानने का पाबंद हो गया हूँ? नहीं हज़रत।
इस बार फारूक बाकायदा कहकहा लगाकर हंस पड़ा।
हरगिज़ नहीं। इस वक्त आप मेरे मेहमान हैं और आपकी पसंद नापसंद को मलहूज़ खातिर रखना मेरी अखलाकी ज़िम्मेदारी है। चाहें तो दो चार सिगरेट और सुलगा लें, जब दिल चाहेगा तब सुलगा लूँगा।
वो उखड़े से लहजे में बोला,
मैं तुम्हारे मशवरे का मोहताज नहीं। मैं समझ नहीं पाया
फारूक बेख्तियार बोला,
कि आप जैसा बेलाग इंसान जो सर आतिश से बायांग दहल इख्तलाफ करता है, सवाल करता है और जवाब से मुतासिर भी नहीं होता, तब वो कैसे उनकी गुड बुक में शामिल हो गया? ये सवाल है या इज़हार ख़याल? आप जवाब देना चाहें तो सवाल, वगरना इज़हार ख़याल ही समझ लीजिए। मैं ख़ुद नहीं जानता कि उन्होंने क्या देखकर मुझे अपनी गुड बुक में शामिल किया है।
वो बेजार से लहजे में सर झटक कर बोला,
गोया ये सवाल आपके जहन में भी आता है?
फारूक ने पूछा।
बिल्कुल नहीं।
वो माथे पर पर डालकर बोला,
आखिर मुझे इस बारे में गौर फ़िक्र करने की ज़रूरत भी क्या है? वाकई ठीक कह रहे हैं आप।
वो मुख्तात से लहजे में बोला,
वैसे कुछ अंदाज़ा है आपको कि सर आतिश ने अपनी किताब शाया करवाने के सिलसिले में यहाँ के किसी नाशिर को दरखोर अतना क्यों नहीं जाना? वो कहीं से भी अपनी बुक शाया करवाएं।
शरण ने घूर कर फारूक को देखा।
पर तुम्हें इतनी खोज क्यों है? खोज नहीं,
वो चौकन्ना होकर बोला,
दिलचस्पी। जैसे मैं मान लूंगा ये। हम्म।
फिर खिड़की से बाहर झांक कर कहने लगे,
चलो गाड़ी यहीं रोक दो। यहाँ लब्बे सड़क।
फारूक हैरान होकर बोला,
हाँ यहीं, मगर मैं आपको घर पहुंचा दूंगा मोहतरम। मेहरबानी।
वो खुश्क लहजे में बोला।
आप गालिबन मेरी किसी बात से खफा हो गए हैं।
फारूक ने माज़रत ख़्वाहाना लहजा इख्तियार करते हुए कहा।
मैं खफा नहीं होता।
वो दरश्ती से बोला।
मुंह तोड़ देता हूँ, सीधा मुंह तोड़ देता हूँ। अब गाड़ी रोक दो, जैसे आपकी मर्जी।
फारूक ने मज़ीद इसरार किए बिना गाड़ी रोक दी थी। गाड़ी के रुकते ही शरर बिना उसका शुक्रिया अदा किए फ़ौरन उतर गया।
कैसा अजीब आदमी है ये।
फारूक पुरसोच गोशी निगाहों से उसे दूर जाता देख रहा था।
कुछ तो है इसमें, कुछ तो मैं फिल वक्त समझ नहीं पा रहा।
सुरहाब, सुरहाब कहाँ है? ज़रा दूर जाकर सुरहाब ने उसे टैक्सी से उतार कर वहाँ खड़ी सफ़ेद कोरोला में बैठने का हुक्म दिया था। वो यही गुमान कर रही थी कि कोरोला में यकीनन वो खुद मौजूद होगा, मगर फ्रेंच दाढ़ी से सजे कसरती जिस्म वाले एक सांवले चेहरे को ड्राइविंग सीट संभाले देख उसे झटका लगा। तभी उसके बराबर वाला दरवाज़ा खोलकर अंदर झांकते ही वो सहमे हुए लहजे में सवाल कर बैठी।
इस सवाल का जवाब वो खुद ही आपको दे सकता है।
वो शख्स बहुत गहरी निगाहों से उसे देखकर मज़े से बोला,
बेहतर यही है कि पहले आप अंदर बैठ जाएं।
नहीं। वो बचपने से भरपूर लहजे में अकड़ कर बोली,
पहले मुझे बताइए कि वो कहाँ है। फंसवाने का इरादा है मुझे।
वो बिगड़ गया।
जल्दी से अंदर बैठो।
वो बरहमी से चिल्लाया तो वरा गोया मैकान के अंदाज से उसके बराबर में आ बैठी और बैठते ही सुरहाब को कॉल मिला ली। सुरहाब, तुम कहाँ हो और कौन है ये आदमी?
ये मेरा जिगर है सरवर शाह।
उसके मुज़तरब लहजे के बरक्स सुरहाब बहुत इत्मीनान से बोला,
अभी तुम इसके साथ जाओ।
पर मैं क्यों जाऊँ इसके साथ? बेपनाह ज़हनी और असाबी दबाव के बायस वो हज़यानी अंदाज में चीख उठी, तुम कहाँ हो?
मैंने कहा ना हम जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye sweetie.
Hello hello Surhab, hello. वो दीवानों की तरह उसे पुकारती रही, मगर दूसरी जानिब से उसने ना सिर्फ राब्ता मुनक़ता कर दिया बल्कि अपना फ़ोन भी बंद कर दिया था। मुसलसल पावर ऑफ के रिकॉर्डिंग सुनकर फरहा ने बहुत बेबसी महसूस करते हुए फ़ोन अपनी गोद में पटका और चेहरा मोड़कर बंद खिड़की से बाहर देखते हुए बेदरेग़ उमड़ आने वाले आंसुओं को आज़ाद छोड़ दिया और तूफ़ानी रफ्तार से गाड़ी नामालूम मंजिल की तरफ उड़ाता सरवर शाह कनखियों से इस तौबा शिकन को देखते हुए सीडी पर कोई शोख सी धुन बजाते चला जा रहा था। कहूँ किससे मैं ये क्या है शब गम बुरी बला है, मुझे क्या बुरा था मरना अगर एक बार होता। उसे ज़मीन पर औंधे गिरे हुए दीवान के बराबर में शिकस्तगी से बैठते हुए उसे सीधा किया। मुझे क्या बुरा था मरना अगर एक बार होता। उसकी आंखें खुश्क थीं मगर लहजा रोया हुआ था। बेबसी महज़ पांच हुर्फी लफ्ज़ नहीं बल्कि पांच जान गसील हरफों से बना एक नोहा है। वो नोहा जो खामोशी पढ़ती है, बेबसी की खामोशी। शुरू शुरू में तो वो यही समझता था कि टूटी हुई टांग का दोबारा जुड़ जाना महज़ चंद हफ्तों की बात होगी या फिर चलो माह दो माह की, मगर उसे यूं बिस्तर पर पड़े पड़े पूरा साल होने को आया था। बाहर ज़िंदगी अपनी पूरी रफ्तार से रवां दवां थी और अंदर उसके कमरे में जैसे वक्त ठहर गया था। और हाँ, वक्त वाकई ठहर ही तो गया था कि कब सुबह हुई, कब शाम होती, उसे कुछ खबर ही ना होती थी। शुरू शुरू में उसके अहवाल परसी को तवातर से आने वाले अब अपने अपने कामों में मसरूफ़ हो चुके थे। फ़िरोज़ा ममता से मजबूर होकर कभी तो उसी के पास घंटों बैठी रहती और बसा औकात अपने कमरे से निकलकर उसके पास आने की हिम्मत तक खुद में नहीं पाती थी। ऐसे में उसकी परहेज़ी ग़िज़ा तैयार करने और दवा दारू वक्त पर उसे मुहैया करने की सारी ज़िम्मेदारी जैसे खुद ब खुद रीना के कंधों पर आ गई थी। और इन दिनों वो एक बार फिर उम्मीद से थी। ऐसे में उसका दिल चाहता था कि हर शय को बलाए ताक रख कर वो अपने हाथ से गला घोंट कर उसे मार डाले। खैर वो इतनी भली नहीं थी कि उसका लिहाज करती। हाँ मगर कुछ दिन। क्या बताऊँ हाला, उस दिन फ़िरोज़ा के रिश्ते की एक बहन आई हुई थी और इस वक्त ईसा की अयादत के लिए उसके कमरे में पड़े सोफे पर बैठी थी कि किसी बात पर रीना लहजे को बहुत ज़िम्मेदार सा बनाकर बोली, अम्मी और ईसा की ज़िम्मेदारी मुझ पर ही है ना, सारा दिन कहाँ चला जाता है कुछ पता ही नहीं चलता। बड़ा बात है, तुम ऐसा हालत में छुटके छोटे बच्चे का साथ इतनी मुशक्क़त उठा रही हो, बस अल्लाह कबूल फरमाए। वो ज़रा सा सर झुकाकर आजिज़ी से चूर चूर लहजे में बोली,
ऐसी बेलोस खिदमतगार भावज और बहू तो किस्मत वालों को मिलता है।
हाला सख्त मुतासिर होकर खामोशी से नीमदराज ईसा से मुखातिब होकर नसीहत करने लगी,
अब जब सेहतमंद हो जाओ ने तुम तो हमेशा भावज को अपनी माँ का तरह इज्जत देना। एक ही माँ है मेरी,
वो तुर्शी से बोला,
और उनका मुकाम मैं किसी को नहीं दे सकता। ए बाप!
हाला ने ताज्जुब से सीधा हाथ गाल पर रख लिया।
बड़ा तीखा बोले है नहीं लड़का।
कोई बात नहीं। रीना का दिमाग सुलगा दिया था ईसा के इस जुमले ने, ताहम वो बज़ाहिर मुस्कुरा कर बोली, यहाँ पड़े पड़े बेचारा डिप्रेस हो गया है ना, आप बाहर आ जाइए, मैंने खाना लगा दिया है। उस वक्त रीना ने हाला का ध्यान तो ईसा से हटाकर खाने की जानिब मबज़ूल करवा दिया था, पर खुद अपना ज़हन उसकी तरफ से ना मोड़ सकी। तभी रात में फ़ोन के एक्सटेंशन से नजमा को कॉल मिलाकर उस पर बरस पड़ी थी। ये क्या अमल किया था तेरे साईं ने?
क्यों, क्या हुआ?
दूसरी जानिब से वो आदत के मुताबिक हंसी।
वो मरदूद तो मेरे ही सर पर पड़ गया है।
अच्छा अच्छा। रीना के यही रोने वो पिछले एक साल से सुन रही थी, तभी बेपरवाही से बोली,
तो फिक्र मत करो, मैं बात करूंगी उनसे।
ज़िंदगी के सफ़र में गुजर जाते हैं जो मुकाम, वो फिर नहीं आते। वह गोशा आफियत की अक्सरियत की ख्वाहिशात के बरखिलाफ़ ही सही।
ख्वाह बाउजलत ही सही, बादल नखास्ता ही सही, पर वरा का निकाह हो तो रहा था ना। सो लॉन में उस तकरीब सईद की मुनासबत से खातिर ख्वाह इंतज़ाम भी कर लिए गए थे। म्यूज़िक भी मेहरू ने अरसम से ज़िद करके वहाँ लगवाया था। यह अलहदा बात कि नगमे आज भी अरसम की प्लेलिस्ट में वही थे जिन्हें तब्दील करने का ख्याल मेहरू को तो खैर क्या आता, मगर गाना तो तब्दील करवाया जा सकता था ना। सो नारंगी लंबी कमीज़ और सुनहरी जामादार के सीधे पजामे पर ढाई गज लंबा हल्का नारंगी और सुनहरा दुपट्टा ओढ़े हल्के फुल्के मेकअप में पुरकशिश दिखाई देने वाली वसीला गोया अपना सर पीटती हुई अरसम तक आई और हफ्की से भरपूर लहजे में उसे एहसास दिलाने के गर्ज से लब कुशाई हुई। आप कभी नहीं सुधरेंगे ना अरसम भाई?
मुश्किल है।
एक बहुत बड़े इम्तिहान से गुजर कर आज का दिन देखा था गोशा आफियत ने, तो दिल सभी मकीनों का मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर कुछ बुझा बुझा सा था, पर अंदर की बात को ज़ाहिर करना हर वक्त तो ज़रूरी नहीं हुआ करता। सो वो धीरे से मुस्कुरा कर बोला,
पर अगर तुम चाहो तो मैं कोशिश ज़रूर कर देखूंगा।
इसे कहते हैं सवाल गंदम जवाब चना। पता नहीं अरसम की निगाहों में क्या था, मगर कुछ तो था, तब भी वो गड़बड़ा कर बोली,
नहीं वसीला।
वो बहुत दलार से मुस्कुराया।
अभी जो तुमने कहा वो इसे नहीं कहते।
जो भी कहते हैं, वो मुंह बनाकर बोली, कहते होंगे। आप हटे, मैं खुद लगाऊंगी कोई अच्छा सा गाना।
बाज़िद शौक।
वो सर तस्लीम करता एक जानिब हो गया था। उसी वक्त काजी जोड़े में मलबूस चेहरे पर फिक्रमंदी लिए आरफा उसकी जानिब आती दिखाई दी। अरसम बात सुनना बेटा। वो करीब आकर संजीदा से लहजे में उसे मुखातिब करते हुए बोली,
जी अम्मी।
वो संजीदगी से हमातन उनकी जानिब मुतवज्जह हो गया। ये मफ़ताह वरा और रिजा को लेने गया था। वो परेशानी से बोली, खुदा जाने कहाँ रह गया।
फ़ोन कीजिए उसे।
वो उनका तफक्कुर महसूस करके बोला, किया है? वो बोली, मगर उठा नहीं रहा।
फ़िक्र मत करें।
वो अपने कुर्ते की जेब से फ़ोन निकालते उन्हें तसल्ली देता हुआ बोला,
मैं करके देखता हूँ।
हाँ तुम करो। वो उम्मीद भरी नज़रों से उसके हाथ में मौजूद फ़ोन देखकर बोली, देखो ना लड़के वाली कब से आए बैठे हैं।
हम्म।
उससे मुफ्ताह का नंबर मिलाते हुए मामूलीन सोफ़ों पर बर्जुमान लड़के वालों को देखा। ईसा की चार बहनें बमा अयालों और भाई भाभी। बारात के नाम पर बस यही कुछ लोग उसके हमरा वारिद हुए थे। बहनें और भाभी शरीफा, ऐना और लियाकत बेगम से मोहो गुफ्तगू थी, जबकि आमिर पुश्त पर हाथ बांधे बड़े गुस्से से शरीफ अहमद के सामने खड़ा मुसलसल कुछ बोल रहा था। और ख़ुद वो यानी ईसा अखरोटी रंग के कुर्ते शलवार में मलबूस, आसीनों को कोहनियों से ज़रा नीचे तक मोड़े सोफे पर तन तन्हा बैठा सर झुकाए मोबाइल पर गालिबन कोई गेम खेलने में मसरूफ़ था। बाल उसके घने स्याह थे जो उसने मुनासिब अंदाज में दरशवार रखे थे। गुलाब के फूलों का हार जो घर से चलते समय नगमी ने उसके गले में डाल दिया था, इस वक्त उसे उतार कर अपने करीब ही रखा हुआ था। वो कहीं से भी एक रवायती दूल्हा नहीं लग रहा था। हाँ मगर दिल, उसका दिल एक अनोखी, कुछ जानी पहचानी मीठी तालमेल पर होले होले से रक्सा था, पर चेहरे से कुछ ज़ाहिर न होता था।
क्या बात है, कहाँ रह गई दुल्हन?
एक कीना दोस्त नज़र ईसा के पुरसुकून चेहरे पर डालकर रीना नीले जोड़े में मलबूस शरीफा से मुखातिब होकर तमसराना लहजे में एकदम से बोली थी,
क्या पाकिस्तान से कहीं बाहर भेज दिया है उसे तैयार होने? ट्रैफिक का हाल जानती नहीं हो क्या तुम?
उलटमार लहजे में जवाबन बोली थी,
बस आते ही होंगे। अरे मेरा बच्चा।
बोलते बोलते उनकी निगाह स्याह पठानी शलवार कुर्ते में मलबूस बड़े तमतराक से चलकर अंदर दाखिल होते सुरखाब पर पड़ी थी। वो गोया स्प्रिंग की तरह उछल कर अपनी नशिस्त से उठी और उसके खसूसी इस्तकबाल की खातिर लपक कर उस तक पहुंची।
अस्सलाम वालेकुम आंटी।
वो एक तायराना मगर गहरी निगाह पूरे लॉन पर डालते हुए शरीफा को मुखातिब करके बोला,
वालेकुम सलाम, वालेकुम सलाम।
शरीफा रेशा ख़त्मी होकर बोली,
कितने दिन बाद सूरत दिखाई आंटी को। मसरूफ़ ही बहुत रहता हूँ आंटी।
वो पुरसरारत से मुस्कुरा कर बोला,
आप मेरी खाला से पूछ लें, आज भी आपके इतने मोहब्बत से बुलाने पर मैं अपने सारे ज़रूरी काम यूं ही छोड़कर चला आया हूँ।
जीता रहे मेरा बच्चा। दूसरी तरफ आरफा ताहाल उसी परेशानी में मुब्तला थी। क्या बात है? उन्होंने अरसम को फ़ोन कान से हटाते देखकर पूछा।
फ़ोन नहीं उठा रहा।
अरसम भी कुछ मुतफक्कर हो गया था, ताहम आरफा के चेहरे पर छाए अंदेशों के बादल देखकर उन्हें तसल्ली देने के गर्ज़ से बोला,
मगर आप फ़िक्र मत करें, मैं कुछ देर बाद फिर ट्राई करूँगा।
अल्लाह खैर करे।
इंशाअल्लाह खैर होगी।
वो उनके कंधे पर हाथ रखकर बोला,
ट्रैफिक में कहीं फंस गए होंगे, लीजिए वो आ गए।
मफ्ताह और रिजा को आते देखकर जाहिर है कि सभी उनकी जानिब मुतवज्जा हो गए थे, मगर ये क्या, वो दोनों कंधे झुकाए ढीले कदमों से चलते क्यों आ रहे थे? वरा वसीला जो दुल्हन बनी वरा को देखने के शौक में तेज़ तेज़ कदम उठाती रिजा तक आई थी, मुतअज्जिब से लहजे में पूछा, वरा कहाँ है रिजा?
वो वो चली गई वसीला, वो चली गई।
क्या बक रही हो? आरफा उसे दोनों कंधों से झंझोड़ कर दहशत ज़दा से लहजे में बोली, कहाँ है वो, कहाँ चली गई?
मुझे नहीं पता, मुझे कुछ नहीं पता।
रिजा का पूरा वजूद हिचकियों की ज़द में था और गोशा आफियत वो ज़लज़ले की ज़द में।
क्यों चली गई? किस लिए चली गई?
शरीफा खुद पहुँच की रह गई।
किस लिए चली गई?
दफ़ातन मुफ्ताह हलक के बल चिल्ला उठा,
अरे आप सब ने मिलकर उसे इस हबीस से रिश्ता जोड़ने पर मजबूर कर तो दिया, मगर उस बेचारे को रिश्ता जोड़ने से कहीं ज़्यादा आसान कहीं गुम हो जाना लगा और वो गुम हो गई। आय हाय सत्यानाश हो कमबख्त का।
शरीफा जाहिलों की तरह अपना सर पीटने लगी।
मरदूद हाक डाल गई हमारे सरों पर।
नहीं।
उन सबको रोता पीटता देखकर ईसा अचानक ही अपनी जगह से उठा था। उसकी संजीदा आंखों के किनारे गुलाबी हो गए थे और चेहरे पर सुर्खी छा रही थी, मगर लहजा, उसका लहजा बहुत सर्द और सपाट था और वो दिल ही दिल में उसकी हालत से महसूस होते सुरहाब की जानिब धीरे धीरे बढ़ते हुए बोला,
उसने किसी के सर पे खाक नहीं डाली और ना वो खुद कहीं गई है, बल्कि इसने।
उसे सर के हफीफ से इशारे से सामने खड़े सुरहाब की जानिब इशारा किया।
इसने वरा को गायब किया है। अपनी खत में रहो ईसा।
वो गुर्राया।
क्या बकवास कर रहे हो?
पर इस बार ईसा ने ज़ुबान से नहीं बल्कि अपने हाथों से काम लिया था।
बताओ कहाँ है वरा?
ईसा के एक ही भरपूर घूंसे ने उसे ज़मीन चाटने पर मजबूर कर दिया। वहीं ठहर जाओ ईसा। रीना धाड़ी, नहीं तो मैं पुलिस बुला लूँगी।
आप क्या बुलवाएंगी पुलिस? मैं खुद बुलाता हूँ।
वो रीना की धमकी को खातर में लाते हुए बोला।
अब वो खुद इससे अकलवाएगी कि वरा कहाँ है।
बाकी आइंदा माह इंशाअल्लाह।